हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ, अध्याय तीन, चतुर्भुजों को समझना, प्रश्नावली तीन दशमलव दो, प्रश्न चार, पाँच और छः। इस प्रश्नावली के एक से लेकर तीन तक प्रश्न मैं अपनी पिछली वीडियो में आपको पढ़ा चुका हूँ। तो चलिए प्रश्न नंबर चार करते हैं। प्रश्न नंबर चार है, एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए यदि इसका प्रत्येक अंतःकोण एक सौ पैंसठ डिग्री का हो। बच्चों, इसमें हमें क्या ज्ञात करना है? समबहुभुज की भुजाओं की संख्या। ठीक, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया है कि हम किसी भी समबहुभुज की भुजाओं की संख्या कैसे ज्ञात कर सकते हैं। यदि हम 360 डिग्री को बहुभुज के एक बाह्य कोण से भाग दें तो हमें भुजाओं की संख्या ज्ञात हो जाती है। अब यहाँ पर आपको अंतःकोण दिया है, बाह्य कोण दिया ही नहीं है, तो सबसे पहला हम काम क्या करेंगे, बाह्य कोण निकालेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel friend of student में। इस वीडियो के नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन आ रहा है, उसे दबा दें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी का बटन भी दबा दें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सब्सक्राइब फ्री में होता है, इसका कोई चार्ज नहीं जाता है। तो बच्चों, यहाँ पर हमें क्या दिया है, अंतःकोण दिया है, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, बाह्य कोण का मान ज्ञात करेंगे। जैसा कि मान लो हमारे पास एक समबाहु त्रिभुज है, ठीक है, त्रिभुज क्या होता है, जिसमें तीन भुजाएं हों और तीनों कैसी हों, समान हों। ठीक, तो ये कोण आप देख रहे हैं, इसको हम कहते हैं बाह्य कोण। ठीक, ये वाला कौन सा कोण है, बाह्य कोण, और ये जो है अंदर, ठीक, ये वाला, इसे हम कहते हैं अंतःकोण। ठीक है बच्चों, अब आप देख सकते हैं कि इस पॉइंट पर ये पूरा एक कोण बनना है। ठीक है, एक सरल रेखा पर इस तरह का बना कोण कितने डिग्री का होता है, 180 डिग्री का। ठीक है बच्चों, यानी अगर आपसे एक पॉइंट पर कोण बनाने को कहा जाता है तो कितने डिग्री का होता है, 180 डिग्री का। इसको मैं दो भागों में बांट दूं, ये ठीक, ये अगर मैं कर दूं 165 डिग्री तो ये अंतःकोण हो गया ये वाला। तो बच्चों बाह्य कोण कितने का होगा, 180 डिग्री में से आप क्या करेंगे, इस एक सौ पैंसठ डिग्री को घटा देंगे। ठीक है, तो कितना प्राप्त हो जाएगा, 15 डिग्री, 15 डिग्री। तो ये वाला हमारा कोण कितना होगा, 15 डिग्री। क्यों? क्योंकि 15 डिग्री और एक सौ पैंसठ डिग्री होता है 180 डिग्री। ठीक है बच्चों, बात समझ में आ गई। अब हमें बाह्य कोण का मान पता चल गया है, तो हम इस बाह्य कोण से अगर 360 डिग्री को भाग कर देंगे, ठीक है, तो हमें भुजाओं की संख्या पता चल जाएगी। तो यहाँ मैंने लिख कर रखा है, दिया है प्रत्येक अंतःकोण का मान एक सौ पैंसठ डिग्री, इसीलिए प्रत्येक बाह्य कोण का मान कितना हो जाएगा बच्चों? पंद्रह डिग्री। अब हमें निकालना क्या है? समबहुभुज की भुजाओं की संख्या, और इसके लिए सूत्र क्या होता है? 360 डिग्री बटे एक कोण का मान। ठीक है, तो इसमें हम मान रख देंगे 360 बटे एक कोण का मान बच्चों कितना है? पंद्रह। हम पंद्रह से क्या करेंगे, इसको भाग दे देंगे, पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, छः बचा साठ हो गए, पंद्रह चौक साठ, तो बराबर प्राप्त हुआ चौबीस। ठीक, तो समबहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी होगी? चौबीस, जिसका अंतःकोण एक सौ पैंसठ डिग्री का है, तो उसका बाह्य कोण पंद्रह डिग्री का हो जाएगा और भुजाओं की संख्या हो जाएगी चौबीस। ये हो गया उत्तर। ठीक, चलिए प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं। बच्चों प्रश्न नंबर पाँच के दो पार्ट हैं, ए और बी। पार्ट नंबर फर्स्ट है, क्या ऐसा समबहुभुज संभव है जिसके प्रत्येक बाह्य कोण की माप 22 डिग्री हो? तो बच्चों हम क्या करेंगे, अगर हमें बाह्य कोण का मान दिया है तो सबसे पहले हम उस बाह्य कोण के मान से 360 डिग्री को भाग देकर देखेंगे। अगर 360 पूरा पूरा विभाजित हो जाता है तब तो संभव है कि ऐसा समबहुभुज बनाया जा सके। अगर पूरा पूरा विभाजित नहीं होता है तो ये संभव नहीं है कि ऐसा समबहुभुज बनाया जा सके जिसका बाह्य कोण 22 डिग्री हो। ठीक है, तो चलिए हम 360 को 22 से भाग देकर देखते हैं। 360 से 22, 360 को 22 से, 22 का पहाड़ा हम 36 में पढ़ेंगे तो एक बार होगा, 22 एक कम 22, कितना बचेगा बच्चों यहाँ? चार। ठीक है, और यहाँ बचा एक। अब 22 का पहाड़ा एक चौदह में नहीं पढ़ सकते तो हम क्या करेंगे, जीरो ही उतार लेंगे। अब 22 का पहाड़ा कितनी बार पढ़ सकते हैं? छः बार, छः दूनी बारह के दो हासिल लगा एक, छः दूनी बारह और एक तेरह, घटा दो बच्चों यहाँ कितना बचेगा? आठ। ठीक है, यानी 22 ने 360 को पूरा पूरा विभाजित नहीं किया, शेषफल आठ बच गया। तो ऐसा समबहुभुज बनाना संभव नहीं है जिसमें बाह्य कोण का मान 22 डिग्री हो। तो हम लिखेंगे नहीं ऐसा सम बहुभुज बनाना संभव नहीं है। ठीक, क्योंकि 22 से 360 पूरा पूरा विभाजित नहीं होता है। ठीक है, ये हो गया आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर बी, क्या यह किसी समबहुभुज का अंतःकोण हो सकता है? अगर हो सकता है तो क्यों, और नहीं हो सकता तो क्यों नहीं। देखिए बच्चों, अगर 22 डिग्री का अंतःकोण है तो बाह्य कोण कितने डिग्री का होगा? जैसा कि आप जानते हैं कि ये एक त्रिभुज मैंने बनाया, ठीक है, ये अंतःकोण और ये बाह्य कोण है, ठीक। अब इसमें क्या कह रहे हैं, क्या यह किसी समबा समबहुभुज का अंतःकोण हो सकता है? यानी अगर ये कोण 22 डिग्री का है तो ये कितने का होगा, एक सौ अट्ठावन डिग्री का। क्यों? क्योंकि दोनों ही कोणों का मान 180 डिग्री होगा, है ना, सरल रेखा बने कोण है। एक सौ अट्ठावन बाईस कितना, 180 होता है, तो यानी बाह्य कोण कितना हो जाएगा, एक सौ अट्ठावन। अब हम क्या करेंगे, एक सौ अट्ठावन से 360 को भाग देंगे। अगर ये पूरा पूरा विभाजित होता है तब तो 22 डिग्री का अंतःकोण हो सकता है, वरना नहीं हो सकता। देखिए आप यहाँ पर एक सौ अट्ठावन से अगर 360 को भाग देंगे तो ये पूरा पूरा विभाजित नहीं होगा। इसका मतलब 22 डिग्री किसी भी समबहुभुज के का अंतःकोण नहीं हो सकता। तो हम लिख देंगे बी का आंसर नहीं, 22 डिग्री किसी भी अंतः सॉरी किसी भी सम बहुभुज का अंतः कोण नहीं हो सकता है। ठीक, यदि 22 डिग्री किसी भी समबहुभुज का अंतःकोण होगा तो बाह्य कोण कितना होगा, एक सौ अट्ठावन डिग्री। तो ये भी लिख देते हैं, यदि 22 डिग्री अंतः कोण है तो बाह्य कोण एक सौ अट्ठावन डिग्री होगा, जो 360 डिग्री को पूरा पूरा विभाजित नहीं करेगा। ठीक है, यही कारण है कि 22 डिग्री का किसी भी समबाहु भुज का अंतःकोण नहीं हो सकता। ठीक है, प्रश्न नंबर छः करते हैं। बच्चों, प्रश्न नंबर छः के दो पार्ट दिए हैं, ए और बी। ए पार्ट है, किसी समबाहुभुज में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है, क्यों? ठीक है, चलिए हमने अभी जो त्रिभुज बनाया था उसमें ही देख लेते हैं। ठीक है, ये आपका त्रिभुज है और ये कैसा है, समबाहुभुज। तो इसके यहाँ पे क्वेश्चन में कि समबाहुभुज के में कम से कम कितने अंश का अंतःकोण संभव है। ठीक है, कम से कम बच्चों 60 डिग्री का, ठीक, और ये सबसे कम भुजाओं वाला है ना, 60 डिग्री और 60 डिग्री। ठीक, इससे कम अंश का अंतःकोण संभव नहीं है। ठीक, तो लिख सकते हैं हम यहाँ पर ए 60 डिग्री से कम का अंतः कोण संभव नहीं है, क्योंकि सबसे कम भुजाओं वाला समबाहु भुज समबाहु त्रिभुज होता है, जिसका प्रत्येक अंतः कोण 60 डिग्री का होता है। ठीक है बच्चों, चलिए अब प्रश्न नंबर बी देखते हैं। किसी समबाहुभुज में अधिक से अधिक कितने अंश का बाह्य कोण हो सकता है? इसका उत्तर लिखते हैं हम बी। जैसा कि बच्चों आप जानते हैं, सबसे कम डिग्री वाला अंतःकोण कितने डिग्री का होता है? 60 डिग्री का। ठीक है, जैसे कि इस चित्र में ले लो आप, ठीक, ये 60 डिग्री का है तो इधर कितने डिग्री का बचेगा? 120 डिग्री का। तो 120 डिग्री से बड़ा बाह्य कोण नहीं हो सकता, ठीक, क्योंकि 120 और 60 180 होता है। ठीक, यानी बाह्य कोण और अंतःकोण दोनों का योग कितना होता है? 180 डिग्री। ठीक, तो कम से कम अंतःकोण 60 डिग्री का है तो अधिक से अधिक बाह्य कोण 120 डिग्री का होगा। तो आप ये आंसर लिख सकते हैं, चूँकि कम से कम अंतः कोण 60 डिग्री का होता है। आप यहाँ ये भी लिख सकते हैं, चूँकि किसी बहुभुज में कम से कम समबहुभुज में कम से कम अंतःकोण 60 डिग्री का होता है, इसीलिए बाह्य कोण का अधिक से अधिक मान कितना होगा बच्चों? 120 डिग्री का हो सकता है। ठीक है बच्चों, क्यों? क्योंकि दोनों ही अंतः और बाह्य कोण का योग 180 डिग्री होता है। यदि उसमें से कम से कम अंतःकोण 60 डिग्री का होगा तो अधिक से अधिक बाह्य कोण 120 डिग्री का। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।